And really sorry for the delay. मैं समझ सकता हूं कि कुछ बच्चे वेट कर रहे होंगे सेशन के लिए, थोड़ा डिले हो गया मैं, बट स्टिल हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया है क्लास को, तो फटाफट आप लोग सेशन से एक बार जुड़ जाएं ताकि मैं आज के सेशन को स्टार्ट कर सकूं। कुछ लोग हैं क्या? हाँ जी, जो बच्चे लाइव आ चुके हैं प्लीज एक बार अपने फ्रेंड्स को इन्फॉर्म कर दें कि वी आर लाइव, ताकि मैं आज के सेशन को स्टार्ट कर सकूं। सभी बच्चों चलिए, तो सबसे पहले आप लोगों को एक इंटीमेशन करना है हमें कि जिन बच्चों ने अभी तक Online Benchers के मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है वो काइंडली इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, और साथ ही साथ जिन्होंने अभी तक Online Benchers के टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ताकि जो भी कंटेंट हम आपके लिए यूट्यूब पे लेकर के आ रहे हैं वो सेशन, वो सेक्शन आप इजीली क्या कर सको, देख सको। और साथ ही साथ जो भी कंटेंट हम पढ़ा रहे हैं वो सभी कंटेंट आपको हम लोग पीडीएफ के फॉर्म में वहां पे अवेलेबल करा दें। Very good evening to Kishan Ayesha, really sorry guys for the delay in session. तो आप लोग रेडी हो? Hello everybody, let's start with the first question for today. आज का पहला सवाल यह है कि who was the founder of Kushan empire. जो कुषाण राजवंश है, साम्राज्य है, इसके संस्थापक कौन थे? आपको पता है कि पूरे इस कुषाण साम्राज्य में जो सबसे बड़े शासक थे, जो सबसे बड़ा नाम था वो कनिष्क था, लेकिन कनिष्क जो है संस्थापक नहीं थे। आप प्लीज बताइए यहाँ पे कि इसमें से कौन से शासक जो हैं वो संस्थापक थे कुषाण राजवंश के? कनिष्क, वीमा कैडफिसिस, कुजूला कैडफिसिस या फिर वशिष्ठ। नमस्कार Digvijay ji, welcome to the session. कैसे हैं आप दिग्विजय जी? और मैं चाहता हूं कि आप सब लोग इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहिए प्लीज, ठीक है ना। और आज के सेशन के डिले होने के लिए रियली सॉरी। जल्दी जल्दी आप लोग सेशन को ज्वाइन करो, लाइक करो, शेयर करो, ताकि मैक्सिमम लोग इस सेशन में आ सकें। चलिए, इसका आंसर आपको ध्यान रखना है, जो कुजूला कैडफिसेस हैं, कुजोला कैडफिसेस, ये संस्थापक थे कुषाण राजवंश के। और आपको बता दूं मैं कि सबसे फेमस शासक जो हुआ है वो कौन हुआ है? कनिष्क, ठीक है ना। इसके अलावा वसुदेव वन है, कनिष्क टू है, कनिष्क थर्ड है, वसुदेव द्वितीय है, ठीक है ना, शक फर्स्ट है। ये सब इंपॉर्टेंट रूलर्स रहे हैं कुषाण राजवंश के। लेकिन अगर संस्थापक पूछा जाए, फाउंडर पूछा जाए, तो आप बताओगे कुजूला कैडफिसेस। और जो मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट है, ठीक है ना, जिसमें बुद्ध की तस्वीरों को बहुत ही खूबसूरत तरीके से दिखाया गया है, वो भी कहीं ना कहीं कनिष्क के समय में जो मथुरा एक इंपॉर्टेंट आर्ट सेंटर के रूप में फ्लरिश करी थी, ठीक है ना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Who attended the second round table conference with Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi के साथ द्वितीय गोलमेज कॉन्फ्रेंस में किसने भाग लिया था? ए ऑप्शन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बी ऑप्शन है सरोजनी नायडू, सी ऑप्शन है Jawaharlal Nehru and the fourth option is Subhash Chandra Bose. ठीक है ना, आप बताइए इसका आंसर। आपको पता है कि लंदन में जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस थे, जो गोलमेज सम्मेलन थे, इसका आयोजन किया गया था भारत में संवैधानिक व्यवस्था के लिए, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के लिए। पहले राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस और गांधी ने मना किया था जाने से, लेकिन दूसरे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गांधी भी गए थे और साथ ही साथ जो भारत की महिलाएँ थीं उनका प्रतिनिधित्व किया था, उनका रिप्रेजेंटेशन किया गया था किसके द्वारा, तो आप बताओगे सरोजनी नायडू के द्वारा। ये बिल्कुल नहीं भूलना है आपको। और इसके अलावा, ठीक है ना, आपको ध्यान रखना है जो सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस था हमारा, उसमें हमारे कुछ इंपॉर्टेंट लीडर्स जो गए उसमें मदन मोहन मालवीय थे, इंडस्ट्रियलिस्ट की तरफ से घन आपको जी डी बिरला, घनश्याम दास बिरला गए थे, मोहम्मद इकबाल साहब गए थे, ठीक है ना, मिर्जा इस्माइल दीवान साहब गए थे, ठीक है ना। इसके अलावा जो एस के दत्ता हैं, सर सैयद अली इमाम हैं, ये कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी। बस ध्यान रखना है सरोजनी नायडू जो है वो आंसर होगा इस क्वेश्चन का। और इन्होंने पूरे भारतीय महिलाओं का यहाँ पे क्या किया था, प्रतिनिधित्व यानी कि रिप्रेजेंटेशन। क्लियर है आप लोगों को? चलिए let's proceed to the next important question for today. आज का तीसरा प्रश्न ये रहा, आपको ध्यान रखना है जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन था सितंबर 7 1931 को ये हुआ था, ठीक है ना। इसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और सरोजिनी नायडू ने भारतीय महिलाओं का प्रतिनिधित्व किया था। इसके अलावा मदन मोहन मालवीय, घनश्याम दास बिरला, मोहम्मद इकबाल, सर मिर्जा इस्माइल जो कि दीवान थे मैसूर के, एस के दत्ता और सर सैयद अली इमाम, ये कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज थे जिन्होंने इंडिया का रिप्रेजेंटेशन किया था किसमें, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। अगला सवाल, Under which pardoning power of the president, आपको पता है कि आर्टिकल 72 जो अनुच्छेद 72 है उसमें राष्ट्रपति के पार्डनिंग पावर के बारे में जिक्र की गई है। अब सवाल यह है कि under which pardoning power of the president one form of punishment is substituted by a lighter form. निम्नलिखित में से राष्ट्रपति के किस क्षमादान शक्ति के अंतर्गत दंड की प्रकृति को नम्र कर दिया जाता है, ठीक है ना। पहला ऑप्शन है लघुकरण, कम्यूटेशन, दूसरा ऑप्शन है रेमिशन, परिहार, तीसरा ऑप्शन है स्थगितीकरण जिसको हम बोलते हैं रेस्पाइट, और चौथा ऑप्शन है प्रविलंबन यानी कि रिप्रीव। आपको बताना है कि इसमें से किस पार्डनिंग पावर को यूज करते हुए जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वो वन फॉर्म ऑफ पनिशमेंट को चेंज करके दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है ना।
इसको बताना है आपको। देखो, जो पार्डनिंग पावर होती है, जो क्षमादान है, उसमें क्या होता है कि जो भी पनिशमेंट आपको दिया गया है उससे पूरी तरीके से आपको मुक्ति दी जाती है। जब कम्यूटेशन की बात होती है तो वन फॉर्म ऑफ पनिशमेंट को सेकेंड फॉर्म ऑफ पनिशमेंट में चेंज किया जाता है। यानी कि अगर आपको मृत्यु दंड दिया गया है, आपको कैपिटल पनिशमेंट दी गई है, तो उसको प्रेसिडेंट अगर चाहे तो लाइफ इंप्रिजनमेंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसमें क्या है, नेचर ऑफ पनिशमेंट भी चेंज हो रहा है और अमाउंट ऑफ पनिशमेंट भी कम हो रही है, तो उसको क्या बोलेंगे, कम्यूटेशन, यानी कि लघुकरण। लघु का मतलब ही है कम करना। जब रेमिशन की बात आती है तो रेमिटेंस का मतलब क्या हुआ कि बिना पनिशमेंट को चेंज किए हुए अगर एक ही पनिशमेंट में, अगर एक ही पनिशमेंट की हम बात करेंगे तो देखो ध्यान रखना है, पार्डन में कंप्लीट फ्रीडम मिल जाती है, कम्यूटेशन में एक फॉर्म को चेंज करके दूसरे में चेंज कर देते हैं। जो रेमिशन है उसमें क्या है, जो पीरियड ऑफ सेंटेंस है उसको हम रिड्यूस कर देते हैं। जैसे मान लो किसी को 20 साल की सजा दी गई है और उसकी सजा अवधि को 20 साल से घटा के अगर 15 साल कर दिया जाए या 10 साल कर दिया जाए, तो उसमें क्या है कि आपने पनिशमेंट को चेंज नहीं किया, यानी कि आपने एक फॉर्म को दूसरे फॉर्म में चेंज नहीं किया, केवल उसके क्वांटिटी को क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। तो रिडक्शन जो है वो रेमिशन में आएगा। ध्यान रखना, रिडक्शन जो है किसमें आएगा, तो आप बताओगे रेमिशन में आएगा। रिस्पाइट का मतलब क्या होता है, ठीक है ना, कि जितना सेंटेंस, जितनी सजा आपको पहले दी गई है उसी सजा को, ठीक है ना, अगर क्या कर दिया जाए, कुछ अमाउंट से डिक्रीज कर दिया जाए, ठीक है ना, तो उसको हम क्या बोल देंगे, रिस्पाइट, राहत। और रिप्रीव का मतलब होता है, रिप्रीव का मतलब होता है कि अगर किसी व्यक्ति को आज फांसी होनी है और उस फांसी को कुछ महीनों से, कुछ दिनों से अगर टाल दिया जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं, रिप्रीव बोलेंगे। तो ये सब किसके अंदर मेंशन है, आप बताओगे आर्टिकल 72 के अंदर, ये ध्यान रखना है। अगला सवाल, Dandiya is a form of dance associated with which of the following state. Dandiya एक लोक नृत्य है जो निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है। आपको बताना है डांडिया के बारे में, ये किस राज्य से संबंधित नृत्य है। पहला ऑप्शन है हरियाणा, दूसरा ऑप्शन है पंजाब, तीसरा ऑप्शन है गुजरात और चौथा ऑप्शन है Rajasthan. Please go for the answer, please tell me. बिल्कुल आयशा सिंह, बिल्कुल आयशा जी आपने बिल्कुल सही कहा, जो निर्भया केस में किया गया था वो रिप्रीव था, बिल्कुल सही। डांडिया लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? हरियाणा, पंजाब, गुजरात या राजस्थान? Please tell me. ये बहुत कॉमन डांस फॉर्म है, तो आपको ध्यान रखना, अगर हम डांडिया की बात करेंगे तो ये कहां से आ जाएगा, गुजरात से। कोई मुझे बता सकता है, पंजाब में गिद्धा बहुत इंपॉर्टेंट है, राजस्थान में कालबेलिया बहुत इंपॉर्टेंट है और हरियाणा में सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है, तो बताओगे स्वांग। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कहां पे, आप बताओगे हरियाणा के लिए। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पे।
Which one of the following is a major port on the east coast of India? निम्न में से कौन सा भारत के पूर्वी तट का एक प्रमुख बंदरगाह है या मुख्य पोर्ट है? Which one of the following is a major port on the east coast of India? पूर्वी तट पर कौन सा एक प्रमुख बंदरगाह है? ए है कांडला, बी है विशाखापट्टनम, सी है करैकाल और डी ऑप्शन है Pondicherry. Please go for it. हाँ जी, please go for the answer. इसमें से बताना है आपको कि भारत के पूर्वी तट का इनमें से एक प्रमुख बंदरगाह कौन सा है। Please go for the reply, please go for the answer. नहीं, thirteen major port, total thirteen major port हैं, छह ईस्ट कोस्ट पे, छह वेस्ट कोस्ट पे, और जो थर्टींथ है वो हमारा कौन सा है? वो पोर्ट ब्लेयर है। इसमें आपका आंसर क्या हो जाएगा? विशाखापट्टनम। क्या बोलोगे आप? विशाखापट्टनम। बाकी जो कांडला गुजरात में है और जो करैकाल, देखो पौंडीचेरी जो है इसको हम पुडुचेरी कहते हैं, ये यनम, माहे, करैकाल और पुडुचेरी, ये चार अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड, डिवाइडेड है। इसमें से ध्यान रखना है जो करैकाल और पौंडी, पौंडी, पौंड, पुडुचेरी है वेस्ट कोस्ट पे है और यनम जो है वो ईस्ट कोस्ट पे है। बाकी इसका आंसर क्या हो जाएगा? विशाखापट्टनम। आपको ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चलिए, Walker Cup is related to which of the following game? Walker Cup किस खेल से संबंधित है? A is cricket, B is golf, C is hockey and D is badminton. एक क्वेश्चन जरूर रहता है SSC cgl के अंदर आपके स्पोर्ट्स रिलेटेड टॉपिक से, तो आपको बताना है कि ये जो वॉकर कप है ये किस खेल से संबंधित है। मैं बता दूं आपको, इस कप की शुरुआत जो है वो 1922 में की गई थी और ये बेसिकली नेम्ड, इसका नाम रखा गया है किसके नाम के ऊपर, तो आप बताओगे George Herbert Walker. This name, this cup is named after George Herbert Walker, जो कि प्रेसिडेंट थे यूनाइटेड स्टेट्स गोल्फ एसोसिएशन के। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गोल्फ। जो यूनाइटेड स्टेट्स गोल्फ एसोसिएशन है उसके प्रेसिडेंट थे कौन? तो आप बताओगे जॉर्ज हर्बर्ट वॉकर। इसी इन्हीं के नाम पे 1922 में इस वॉकर कप को स्टार्ट किया गया एज अ गोल्फ ट्रॉफी। इसको ध्यान रखना है। और ये ऑर्गेनाइज की जाती है यूनाइटेड स्टेट्स, ग्रेट ब्रिटेन और साथ ही साथ आयरलैंड के बीच में। ये इंपॉर्टेंट है कि ये जो टूर्नामेंट है वॉकर कप का, ये हमेशा किया जाता है ऑर्गेनाइज किससे रिलेटेड, किन तीन थ्री कंट्रीज में, यूएसए, इसके साथ साथ ग्रेट ब्रिटेन और साथ में याद रखोगे आप आयरलैंड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये गोल्फ ट्रॉफी है organise between US, Britain and Ireland, organized by Royal and Ancient Golf Club of Saint Andrews, established in 1922 and named after George Herbert Walker. Clear है ये?
देखो मैं आपको वो सभी क्वेश्चंस कराऊँगा जो कहीं ना कहीं आपको एग्जाम्स में मिल जाएँगे, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन ये है, in which year salt satyagraha was initiated? नमक सत्याग्रह की शुरुआत किस वर्ष में की गई थी? A option is 1927, B option is 1930, C option is 1932 and D option is 1942। जो नमक कानून बनाए गए थे जिसने कहीं ना कहीं प्रतिबंधित किया था उस वक्त लोगों को जो तटीय क्षेत्र में रहते हैं कि आप नमक का उत्पादन निजी और व्यावसायिक मतों के लिए यानी कि for personal as well as the commercial uses के लिए नहीं कर सकते, उसके खिलाफ दांडी मार्च आयोजित की गई, सॉल्ट सत्याग्रह स्टार्ट किया गया। साबरमती से लेकर के दांडी तक का महात्मा गांधी ने खुद सॉल्ट सत्याग्रह की शुरुआत की थी कब? 1930 में। और इसी नमक कानून को तोड़ने के बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है उसकी क्या की गई थी, शुरुआत की गई थी। तो सीडीएम को लॉन्च किया गया था इसके बाद। बिल्कुल सही, नहीं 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 नहीं, सेकेंड आरटीसी के बाद दूसरा हिसाब किताब था, वो सेकेंड फेज था। जो सीडीएम का पहला था वो 1930 में ही था। B is the correct answer, ठीक है ना। Satyagraha was known as Dandi march 1930 में। ये एक non violent civil disobedience movement थी सरकार के द्वारा लगाए गए कर के खिलाफ, जो कि उन्होंने नमक उत्पादन के ऊपर लागू किया था। क्लियर है ये? चलिए, who won the 2019 literature Nobel Prize? 2019 के साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसको, किसने जीता था? ए ऑप्शन है अबी अहमद, बी ऑप्शन है Olga Tokarczuk, B C option है Peter Handke and D option is Kazuo Ishiguro. इनमें से बताना है आपको कि 2019 का जो साहित्य का नोबेल पुरस्कार है, जो नोबेल प्राइज इन लिटरेचर है, इसे किसे नवाजा गया था, ठीक है ना। 2019 का Nobel literature prize, please go for the answer. फटाफट आंसर कीजिए आप लोग। हाँ जी, any idea? Please tell me everybody. आपको ध्यान रखना है, अगर कोई आपसे पूछे कि 2019 के साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसने जीता था, तो आप बताओगे पीटर हैंडके। और ये कहाँ के ऑथर हैं, तो आप बताओगे ऑस्ट्रेलिया। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ओल्गा तोकार्चुक जो है उन्होंने 2018 का नोबेल जीता था, ठीक है ना। काजुआ इशिगुरो ने 2017 का नोबेल जीता था और पीटर हैंडके जो कि एक ऑस्ट्रेलियन बेस्ड नोबेलिस्ट हैं, इन्होंने 2019 का जीता था। तो आपको ध्यान रखना है काजुआ इशिगो, ठीक है ना, इन्होंने 2017 में, ओल्गा तोकार्चुक इन्होंने 2018 में और पीटर हैंडके जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं इन्होंने 2019 में, ठीक है ना। और जो अबी अहमद हैं ये बेसिकली प्राइम मिनिस्टर थे इथोपिया के, जिनको कि 2019 में <clears throat> नोबेल पीस प्राइज से नवाजा गया था, ये याद रखना है।
Which of the following is caused by a virus named varicella zoster? निम्नलिखित में से वेरिसेला जोस्टर नामक वायरस के कारण कौन सा रोग होता है? A option is polio, B is chicken pox यानी कि चेचक, C option is rabies and D option is cholera यानी कि हैजा। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा वेरिसेला <coughs> जोस्टर नामक वायरस से होने वाला रोग है। Please tell me, varicella zoster से इसमें क्या होगा? Is it A polio, B chicken pox, C rabies and D cholera? Polio, चेचक, रेबीज या हैजा। आप क्या बताओगे इसके अंदर क्या होना चाहिए आंसर? तो आप बताओगे इट्स द चिकन पॉक्स। क्या बताओगे? Chicken pox. Human alpha herpes virus H H V three, human alpha herpes virus जिसको हम रेफर करते हैं वेरिसेला जोस्टर के नाम से, VZV, is one of the nine herpes viruses known to infect humans, ठीक है ना। और it causes chicken pox varicella, जो कि मोस्ट कॉमनली अफेक्ट करती है बच्चों को, children, teens and young adults and singles. इसको ध्यान रखना है, ठीक है। कोविड भी वायरस ही है। Which is the largest fresh water lake in India? Bharat में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक, हम लोगों ने कल ही डिस्कस किया था इसे। Is it A Chilika lake, is it B Pangong Tso, is it C Wular lake और it is D Uday Sagar? Please tell me. आपको बताना है कि इनमें से largest fresh water lake in India कौन सा है। हाँ जी, फटाफट आंसर कीजिए आप लोग, ये बहुत इजी क्वेश्चन है। Largest fresh water lake in India, Bharat में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ये तो आप लोगों को पता होगा, बहुत आसान क्वेश्चन है ये आपके लिए। आप क्या बताओगे? इट्स द वुलर लेक, यानी कि ये वुलर झील है, ठीक है ना। Largest fresh water lake in India. और एक बार मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा हम लोगों के यूट्यूब सेशन प्लान को, जो हम लोग डेली SSC CGL CHSL 2020 के लिए ला रहे हैं आप सब बच्चों के लिए। Monday to Sunday every morning 7:30 आप मेरे साथ होते हो डेली करंट अफेयर्स पे। Monday to Saturday morning eight o'clock आप वोकैब सेशन पे होते हो अमित सिसोदिया सर के साथ। Monday to Friday morning ten o'clock reasoning class with Neha Joshi ma'am. Monday to Friday 11 A M general science express with Zubair Ehsani sir. Monday to Friday शाम को 5 बजे फिर आप मेरे साथ होते हो जनरल, जनरल अवेयरनेस के लिए। और इस सेशन के तुरंत बाद 6 बजे आपकी ट्रिग्नोमेट्री स्पेशल शुरू होती है, ठीक है ना। क्लियर है? चलिए, In which of the following phenomena two waves superpose to form a resultant wave of greater, lower और द सेम एम्पलीट्यूड? निम्नलिखित घटना में से किस में दो तरंगे अधिक, कम या समान आयाम की परिणामी तरंग बनाने के लिए सुपरपोज करते हैं? ए इज कॉल्ड मिक्सिंग, मिश्रण, बी इज कॉल्ड इंटरफेरेंस, व्यक्तिकरण, सी इज कॉल्ड रेजोनेंस यानी कि अनुनाद, and D option is telling both B and C. क्या होना चाहिए इसका answer? Please tell me about the question number 11। निम्नलिखित घटना में से किसमें दो तरंगे अधिक, कम या समान आयाम की परिणामी तरंग बनाने के लिए सुपरपोज करते हैं? मिक्सिंग में मिश्रण, इंटरफेरेंस व्यक्तिकरण, रेजोनेंस अनुनाद, या D option is both B and C. बताइए आप लोग। देखो दो चीजें होती हैं, एक होता है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और एक होती है डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो आप बताओगे कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इंटरफेरेंस, ठीक है ना। जो कदम ताल होता है वो रेजोनेंस होता है। जैसे अगर एक ही साथ सारे सिपाही, आपने पढ़ा होगा बच्चों में कि कदम ताल करें, अगर वो मार्च करते हैं किसी पुल के ऊपर और एक ही साथ उन लोगों ने अगर जोर से बीट कर दिया तो क्या हो जाएगा? पूरी पुल खराब हो जाएगी, ठीक है ना। तो उसमें रेजोनेंस काम करता है। Intercalary merist-, meristems are found in, अंतर्वेशी विभज्योतक किसमें पाए जाते हैं? Intercalary meristems are found in node, lateral bud, terminal bud या इंटरनोड। नोड में, पार्श्विक कली में, अंत्यक कली में या आंतरिक नोड में। ये पढ़ा होगा आपने बॉटनी के अंदर। इंटरकैलरी मेरिस्टेम्स, अंतर्वेशी विभज्योत्य किसमें पाए जाते हैं इनमें से, ये बताना है आपको। बिल्कुल सही कहा किशन जी आपने। Is it A node, B lateral bud, C terminal bud या टी इज द इंटरनोड? आप क्या बताओगे इसमें? इट्स द इंटरनोड, आंतरिक नोड, ये ध्यान रखना है। सन टेम्पल, सूर्य मंदिर is situated in the state of which of the following? सूर्य मंदिर कौन से राज्य में स्थित है? A Rajasthan, B Andhra Pradesh, C Odisha या डी तमिलनाडु। आपको यह बताना है कि जो सन टेम्पल है सूर्य मंदिर, ये इनमें से किस राज्य में स्थित है? A Rajasthan, B Andhra Pradesh, C Odisha and D Tamil Nadu.
Tell me. Sun temple, ये तो बहुत आसान सवाल है आपके लिए, आप इसको इजीली आंसर कर सकते हो। Sun temple is situated in the state of which of the following? आप क्या बताओगे? It's the Odisha. Sun temple Konark. SI unit of luminous flux is what? Luminous flux की एसआई इकाई क्या है? A pascal, B kelvin, C ohm and D is lumen. बिल्कुल सही कहा, इसको नरसिंह बर्मन फर्स्ट के द्वारा बनाया गया था। Amardeep Chaudhary, you are totally correct. SI unit of luminous flux, luminous flux की एसआई इकाई क्या है? A pascal, B kelvin, C ohm and D is lumen. ये बताना है आपको एसआई यूनिट क्या है ल्यूमिनस फ्लक्स की।
इसमें जो भाषाएँ दी गई उसमें इस्लाम की उदार व्याख्या, साथ ही जो है मॉरल और रिलीजियस अपलिफ्टमेंट की बात की गई, नैतिक और धार्मिक उन्नयन की बात यहाँ पर की।
फटाफट बताओ आप लोग,
जब
ये तो बहुत आसान है आपके लिए।
इस्लामी जो है के निर्माण में
आप क्या बताओगे? It's the lumen. D is the correct answer.
उसी लाइन के निर्माण में बनी। ध्यान दीजिएगा कि उन्होंने
Millerite is an ore of which element? किस तत्व का अयस्क है millerite? A cadmium, B uranium, C silver and D nickel. Millerite किस तत्व का अयस्क है? Millerite is an ore of which element? ये बताओ आप लोग फटाफट। मिलेराइट किस तत्व का अयस्क है?
ध्यान में रखते रहिएगा।
Millerite is an ore of which element?
और इंडिया में कांग्रेस को भेजने का ये स्वागत करते हैं। स्टेशन देखते रहते हैं, कई बार बड़े बड़े स्टेशन रहते हैं। जो स्टेशन के जो समाचार पढ़ के किए हैं उनको नहीं, यहाँ पर इसी को
आप ये बताओ, आप क्या बताओगे यहां पे? निकल।
जल गिरता है और उसके बाद इसका जो
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Manas tiger reserve is located in which Indian state? Sorry, A Maharashtra, B Rajasthan, C Karnataka, D Assam. Manas tiger reserve Bharat के किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र, राजस्थान, कर्नाटक या असम?
स्टार स्टेशन में
मानस, आपको बताना है मानस के बारे में कि मानस टाइगर रिजर्व जो है वो भारत के किस राज्य में स्थित है।
तो वही
फटाफट बताइए आप लोग, ये बहुत आसान है। ये क्या बताओगे आप लोग? असम में। काजीरंगा भी नेशनल पार्क है, वो कहाँ पे? असम में है, जो वन हंड्रेड वन हॉर्न राइनोसेरस के लिए फेमस है काजीरंगा। बिल्कुल सही कहा आपने।
लिखा हुआ है।
और ये एक नेशनल पार्क है जिसकी स्थापना 1990 में की गई थी। UNESCO natural world heritage site भी है ये। प्रोजेक्ट टाइगर का रिजर्व है, एलिफेंट रिजर्व है और एक बायोस्फीयर रिजर्व भी है। और ये ministry of environment and forest, पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के अधीन, और ये बिल्कुल मानस नदी के तट पर स्थित है। और इस मानस नदी का नाम हिंदू गॉडेस जो है मनसा देवी के नाम पे रखा गया। और जो प्रोजेक्ट टाइगर है ये कब लाया गया था? 1973 में। और project for the preservation of elephant जो है वो 1992 में, एलिफेंट के लिए 1992 में। The finance commission submits its report to the which of the following. वित्त आयोग अपनी रिपोर्ट इनमें से किसके समक्ष प्रस्तुत करता है? ए है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत के राष्ट्रपति, बी है फाइनेंस मिनिस्ट्री, वित्त मंत्रालय, सी इज पार्लियामेंट यानी कि संसद, and D is reserve bank of India यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक। क्वेश्चन ये पूछा गया है कि जो वित्त आयोग है ये अपनी रिपोर्ट जो है इनमें से किसके समक्ष पेश करता है, ये बताना है आपको। आपको बता दूं मैं, जो वित्त आयोग है इसका गठन किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा 5 साल के लिए। ये एक 5 मेंबर बॉडी है इंक्लूडिंग द चेयरपर्सन, और इसका ये जो भी रिपोर्ट बनाती है उसको सौंपती है किसको, तो आप बताओ कि भारत के राष्ट्रपति को। और फाइनेंस कमीशन का मेन काम ये है कि जो भी टैक्स कलेक्ट की जाती है उसका सेंट्रल स्टेट के बीच में सही से डिस्ट्रीब्यूशन। और अभी जो हमारी वित्त आयोग चल रही है वो है 15वीं वित्त आयोग, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन, जिसके चेयरमैन कौन है, तो आप बताओगे एन के सिंह। बिल्कुल सही है, N K Singh. Which of the following is an inert gas most commonly found in light bulbs? निम्नलिखित में से कौन सी एक अक्रिय गैस है जो सामान्यतः लाइट बल्बों में पाई जाती है, जो बल्बों में पाई जाती है? A hydrogen, B argon, C oxygen and D radon. ये बताना है इसमें से कौन सा एक इनर्ट गैस है जो मोस्ट कॉमनली यूज की जाती है सील्ड गैसेस में। जैसे हम बात करें C F L compact fluorescent lamp में, या हम बात कर सकते हैं ट्यूब लाइट्स की, इन सब में किस इनर्ट गैस का सबसे ज्यादा उपयोग किया जाता है या कौन सा इंपॉर्टेंट गैस है ये, आप क्या बताओगे? इट्स द आर्गन. क्या हो जाएगा? B option, it's the argon. ये एक इनर्ट गैस है most commonly found in light bulbs. इसको इनर्ट शील्डिंग गैस या वेल्डिंग के रूप के लिए भी इसको यूज करते हैं हम लोग। और ये थर्ड मोस्ट एबंडेंट गैस है अर्थ के एटमॉस्फेयर में। आपको पता है कि सबसे ज्यादा है नाइट्रोजन, फिर हमारी है ऑक्सीजन, फिर हमारा है आर्गन, और फिर हमारा आता है कौन सा? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है ना। और ये हमारी 78% है, ये हमारी 21% है, आर्गन हमारा 0.9% है, 0.03% है कार्बन डाइऑक्साइड। क्लियर है?
हाँ, और जो फिलामेंट होती है इलेक्ट्रिक बल्ब की वो टंगस्टन की बनी होती है, बिल्कुल सही कहा आपने। और एक चीज, जो ट्यूबलाइट होते हैं उसका जो टेम्परेचर होता है वो 6500 केल्विन होता है, 6500 केल्विन ये टेम्परेचर होता है हमारे ट्यूबलाइट्स का।
या हिंदू आस्था पर
ठीक है, the New Delhi conspiracy, the New Delhi conspiracy is a book which was written by which of the following? The New Delhi conspiracy एक पुस्तक है जो इनमें से किसके द्वारा लिखी गई थी? A option is Arvind Kejriwal, B option is Meenakshi Lekhi, C option is Lal Krishna Advani and D option is, आप बताओगे, Amit Shah. The New Delhi conspiracy is a book authored by which of the following?
उन्होंने
फटाफट आंसर करो आप लोग। The New Delhi conspiracy book जो है ये इनमें से किसके द्वारा लिखी गई है? Please go for it. हाँ जी, तो आप बताओगे it's the first book which has been authored by Meenakshi Lekhi, B Meenakshi Lekhi, और इसे पब्लिश किया गया है हार्पर कॉलिंस के द्वारा, और ये लेखी की पहली पुस्तक है। और ये खुद भारतीय जनता पार्टी से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी है हमारे सिक्सटींथ लोकसभा में।
अगला अलीगढ़
Who was the Chief Justice of India from January 1950 to November 1951? जनवरी 1950 से नवंबर 1951 तक भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? इसका मतलब यह है कि क्वेश्चन ये पूछा गया है कि भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश का नाम क्या था? Who was the first Chief Justice of India? Is it A Bijan Kumar Mukherjee, is it B Bhubaneswar Prasad Sinha, is it C Mehr Chand Mahajan, या फिर हरीलाल
अलीगढ़ मोहम्मदन
जेकी सुंदास कानिया? ठीक है ना, हरीलाल जेकी सुंदास कानिया। आपको बताना इसमें से जनवरी 1950 से लेकर के नवंबर 51 तक कौन थे हमारे चीफ जस्टिस, ये क्वेश्चन पूछा गया है आपको। ये बहुत पढ़ा होगा आपने, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, एग्जाम्स में बहुत आते हैं ये, तो आप क्या बताओगे? It's the H J Kania. इनको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में एच जे कानिया के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट जो बना था वो रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 के द्वारा, बिल्कुल सही कहा आपने। Harilal J Kishandas Kania, first chief justice of India, और ये अपने ऑफिस कार्यकाल में ही इनका निधन हो गया था, और जनवरी 1950 से नवंबर 1951 तक इन्होंने
उसको अडॉप्ट करने की बात की।
सर्व किया था। और अभी जो हैं वो एस ए बोबडे हैं, शरद अरविंद बोबडे, जो कि इंडियन जज हैं, जो कि फोर्टी सेवेंथ और current chief justice of India हैं। उन्होंने रंजन गोगोई को रिप्लेस किया था, जिन्होंने अयोध्या वर्डिक्ट दी थी। तो बच्चों ये आज का सेशन था। आप लोग प्लीज़ हमारे Online Benchers के ऐप को डाउनलोड कीजिए, साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सारे पीडीएफ अपलोड्स के लिए। और thank you so much everyone for watching the today's class, today's session. I hope कि you must have enjoyed the class. तो please go in your comment section and tell me how was the session for today. आप लोगों को आज का सेशन कैसा लगा प्लीज़ मुझे एक बार रिस्पॉन्ड जरूर कीजिए, और साथ ही साथ आप लोग इस सेशन को लोगों तक पहुंचाइए, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, ताकि अगले सेशन में अधिक से अधिक लोग इसको वॉच कर सकें। Thank you so much. Just enjoy your weekend, have a blasting evening, and thank you so much, and do take very good care of yourself. Thanks a lot. Bye bye.